नमस्कार, नहीं welcome you world affairs. मैं prashant dhawan. Now recently हमारे देश के विदेश मंत्री ने यूएसए में जाकर यूएसए को ही बहुत ज़रा सुनाया है। यूएसए को पहले बात तो ये कहा कि यूएस किसी देश को मूर्ख नहीं बना रहा pakistan F sixteen deal के साथ। यहाँ पर आप देख पाओगे यू यू यहाँ पे बात कर रही है ये यूएसए की, यूएस गवर्नमेंट की। You are not fooling anybody, Jaishankar response to US F sixteen package for Pakistan. इतना ही नहीं, इन्होंने यहाँ पर यह भी ऐड किया कि मुझे समझ नहीं आता कि यूएस आज भी pakistan का साथ क्यों देता है। यूएस pakistan रिलेशनशिप ने किसी का भी कुछ भला नहीं किया, ना पाकिस्तानी मानते हैं कि उनका भला हुआ है, अमेरिकन्स को काफ़ी बार धोखा मिला है। और फाइनली इन्होंने यहाँ पर यह इशू भी रेज किया कि अमेरिकन मीडिया बहुत बायस तरीके से नेगेटिव कवरेज करता है India की। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में भारत ने किस कंट्री से रिलेटेड एक एडवाइजरी जारी करी है कि इस कंट्री में हेट क्राइम हो सकता है भारतीयों के अगेंस्ट। तो यहाँ पर जरा संभल के जाइएगा। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, जापान, कनाडा, रशिया या फिर ऑस्ट्रेलिया। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि आज के समय यूएसए के शहर न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशंस का seventy seventh general assembly session start हो चुका है। Jaishankar साहब ने रिसेंटली यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली को संबोधित भी किया। उसके बाद मीडिया से इंटरेक्शन के दौरान इनसे पूछा गया कि जो F sixteen fighter package USA ने अप्रूव कर दिया है pakistan के लिए चार सौ पचास मिलियन डॉलर का, इसके बारे में आप क्या कहोगे? क्योंकि यूएसए का तर्क तो ये है कि pakistan को ये F sixteen fighter jet का मेंटेनेंस चाहिए, इसके बिना pakistan आतंकवाद से लड़ नहीं पाएगा। तो इसके रिस्पॉन्स में Jaishankar साहब ने ये कहा है कि ऐसी स्टेटमेंट्स देकर यूएसए किसी कंट्री को बेवकूफ़ नहीं बना रहा, हम बेवकूफ़ नहीं बनने वाले, हमें अच्छे से पता है कि pakistan के F sixteen की मेंटेनेंस और चाहे यूएसए ये ना कहे कि ये लोग अपग्रेडेशन कर रहे हैं, मगर कहीं ना कहीं pakistan की इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर इंप्रूव होगी F sixteen की मेंटेनेंस से। तो Jaishankar साहब ने यहाँ पर यह कहा है कि हमें अच्छे से पता है कि यूएस F sixteen क्यों दे रहा है pakistan को, ये किसके खिलाफ इस्तेमाल किए जाएंगे in the end, you are not fooling anyone. और आगे उन्होंने यहाँ पर यह भी ऐड किया है कि काश मैं उस अमेरिकन पॉलिसी मेकर से डायरेक्टली वन टू वन बैठ के बात कर पाता और पूछता कि आपने जो ये निर्णय लिया है ये किस बेसिस पे लिया है। और लिटरली उन्होंने ये कहा है, I would really make the case, look what you are doing, देखो तुम कर क्या रहे हो, क्योंकि ये F sixteen fighter jet most probably use होंगे India के अगेंस्ट, और ऑब्वियसली इससे घूम फिर के होगा क्या, India यूएस रिलेशंस को चोट पहुंचेगी। हालांकि यूएस की तरफ से काफी बार स्टेटमेंट्स आई हैं कि देखिए pakistan कभी-कभी F sixteen fighter jet air strikes के लिए यूज करता है। रिसेंटली हमने देखा कि अफगानिस्तान में pakistan ने एयर स्ट्राइक्स करी थी, हालांकि वो एयर स्ट्राइक्स फेल कर गई, कई जो मासूम सिविलियंस थे वो मारे गए, मगर pakistan ने कोशिश करी। अब क्वेश्चन यहाँ पर यही आता है कि ये सब करने के लिए अगर मान लो आतंकवादियों पर ही एयर स्ट्राइक्स करनी है तो मैक्सिमम पाँच छः एफ सिक्सटीन बहुत होती है, क्योंकि आतंकवादियों के पास एस फोर हंड्रेड तो है नहीं। तो कहीं से भी USA का जो तर्क है ये आप एक्सेप्ट कर नहीं सकते और इसलिए Jaishankar साहब ने कहा है कि हमें अच्छे से पता है यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, मगर एटलीस्ट एडमिट तो करो, झूठ तो मत बोलो कि हमने काउंटर टेररिज्म के लिए pakistan के एफ सिक्सटीन का पैकेज रिलीज किया है। India ने वैसे भी काफी बार आपत्ति जताई है इस पैकेज डील को लेकर। हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी भी काफ़ी बार ट्विटर पे लिख चुके हैं कि मैंने डायरेक्टली बात करी USA के रिप्रेजेंटेटिव से और उनको बोला कि India कंसर्न है pakistan यूएस F sixteen deal के बारे में। उसके रिस्पॉन्स में USA ने कहा कि देखिए हमारी बहुत ही लिमिटेड एरिया में सिक्योरिटी पार्टनरशिप है pakistan के साथ, जबकि India के साथ आप देखो तो हम बहुत बड़े लेवल पर एंगेजमेंट करते हैं। USA के प्रेसिडेंट जो बाइडेन काफ़ी बार कह चुके हैं कि 21वीं सदी में जो सबसे डिफाइनिंग पार्टनरशिप होने वाली है वो होगी India USA की पार्टनरशिप। उससे पहले आप अगर जाओ डोनाल्ड ट्रंप के टाइम में, तो उस टाइम जब ट्रंप India में आए थे तो India के पीएम और USA के प्रेसिडेंट ने मिलकर कहा था कि ये सदी की सबसे इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप होगी। दुनिया में कोई रिलेशनशिप, चाहे चाइना रशिया का हो या फिर you know Russia India का हो, कोई भी रिलेशनशिप इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा जितना India यूएस का होने वाला है। बट अगेन ये सब बातें नजर आती हैं जब हम देखते हैं कि यूएस ब्लेटेंटली एक ऐसे कंट्री को मिलिटरीली सपोर्ट कर रहा है जिसका मेन मकसद ही है India को नुकसान पहुंचाना। और इसलिए Jaishankar साहब ने आगे ये भी बात रेस करी कि हिस्टोरिकली आप देखो तो कभी भी यूएस pakistan रिलेशन से किसी कंट्री को कुछ फायदा हुआ नहीं है। अफगानिस्तान का केस आप अगर देख लो, आप एक बार वो कह सकते हो कि pakistan ने USA की हेल्प करी थी यूएसएसआर को हराने में अफगानिस्तान में, मगर उसके बाद क्या अमेरिका खुद अफगानिस्तान को अपने पास रख पाया? नहीं। pakistan ने प्रॉपर तरीके से एक प्रॉक्सी वॉर लड़ी अमेरिकन के खिलाफ, आतंकवाद इतना फैला दिया अफगानिस्तान में कि कई अमेरिकन सोल्जर्स मारे गए। इवेंचुअली USA को कुछ समझ नहीं आया कि यहाँ पर करना क्या है और USA को जाना पड़ा। ये बात काफी बार USA के आर्मी वेटरन्स कह चुके हैं, जो, जो इनके कर्नल हैं ये कह चुके हैं कि pakistan ने बैकस्टैब किया था, हमें धोखा दिया था अफगानिस्तान में। उसके अलावा भी आप अगर देखो तो जिस आतंकवादी ने नाइन इलेवन किया था ओसामा बिन लादेन, वो इन दी एंड अफगानिस्तान में नहीं मिला, वो pakistan में बहुत ही आराम से एक मैंशन, एक कोठी में रह रहा था। और सबसे अजीब बात यह है कि जिस इलाके में वो था वो पाकिस्तानी मिलिट्री बेसिस के काफी करीब था। तो कहीं ना कहीं देखिए USA को जेन्युइनली सोचना होगा कि इतिहास में काफी बार इन्होंने pakistan की हेल्प करने की कोशिश करी है, but in the end USA को हमेशा धोखा ही मिला है। तो परहैप्स अब टाइम आ चुका है कि यूएस रीइवैल्यूएट करे pakistan के साथ अपनी स्ट्रैटेजी, क्योंकि देखो अगेन ये बात इतनी ऑब्वियस है कि आप pakistan में नोटिस करोगे जो इनका मोस्ट पॉपुलर लीडर है इमरान खान, इमरान खान अपनी पॉपुलैरिटी बढ़ाने के लिए क्या करता है? यूएसए के अगेंस्ट नफरत बेचता है कि यूएसए गलत है, यूएसए के हम गुलाम नहीं बनेंगे। लिटरली उनकी जो पूरी पॉलिटिक्स है इमरान खान की वो यही है, एंटी यूएस एंटी India. तो ऐसे कंट्री के एफ सिक्सटीन की आप मेंटेनेंस क्यों करोगे, इनको आप क्यों पैकेज प्रोवाइड करोगे? It does not make any sense. फिर फाइनली Jaishankar साहब ने यहाँ पर यह भी कहा है कि अमेरिकन मीडिया काफ़ी बार बायस कवरेज करता है India की। इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया, जब आर्टिकल 370 हमने रिमूव किया जम्मू कश्मीर से, अब रिमूव भी क्यों किया गया? ताकि प्रॉपर तरीके से जम्मू कश्मीर डेवलप कर पाए इकोनॉमिकली, India से इंटीग्रेट कर पाए। उस दौरान कुछ समय के लिए हमें इंटरनेट कट करना पड़ा। अब Jaishankar साहब ने यह कहा है कि इंटरनेट हमने कुछ समय के लिए कट किया, उसको लेकर यूएस मीडिया India पे बरस पड़ा, जबकि इनको ये देखना चाहिए था कि India के पास ऑप्शंस क्या थी, या तो सिविलियंस की डेथ होती या तो हम इंटरनेट वापस ऑन कर देते। और इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि यूएसए में कई न्यूज़पेपर्स हैं, फॉर एग्जांपल न्यूयॉर्क टाइम्स है, वॉशिंगटन पोस्ट है, इनकी हमेशा ही नेगेटिव कवरेज होती है India के बारे में। आप ऑलमोस्ट एंटिसिपेट कर सकते हो कि हाँ ये क्या बोलने वाले हैं, India में कुछ भी अच्छा होगा ये लोग अपनी नेगेटिव स्टोरी प्रेजेंट करेंगे India के बारे में। बहुत ही रेयरली आपको दिखेगा कि India में कुछ हो रहा है उसकी ये लोग प्रशंसा कर रहे हैं। और फिर इन्होंने यहाँ पर यह भी ऐड किया है कि कई ग्रुप्स हैं वो India में आज के समय हार रहे हैं, जिस तरीके से वो चाहते हैं कि India बन जाए वो ऐसा बन नहीं रहा, उनकी विचारधारा हार रही है। तो वो लोग क्या कर रहे हैं काफ़ी बार कि बाहर के न्यूज़पेपर से अपना इन्फ्लुएंस India में एग्जर्ट कर रहे हैं, और नीड ये है कि इसके अगेंस्ट India खड़ा हो, क्योंकि एक बार को हम India में बैठ के कह सकते हैं कि न्यूयॉर्क टाइम्स क्या कह रहा है, वॉशिंगटन पोस्ट क्या कह रहा है, उससे हमें कुछ इम्पैक्ट पड़ता नहीं है। मगर अमेरिका, अमेरिका की पॉपुलेशन मैटर करती है, एक बहुत ही अमीर पावरफुल कंट्री है यूएस, तो वहाँ की पॉपुलेशन में अगर एक नैरेटिव बिल्ड कर दिया जाएगा कि India में सब कुछ बहुत गलत हो रहा है, बहुत नेगेटिव हो रहा है, तो इसका impact eventually India US relations पे आज नहीं तो कल आएगा ही। और फाइनली इन्होंने यहाँ पर एक पॉइंट ये भी ऐड किया है कि काफ़ी बार यूएसए में आलोचना ये होती है कि India बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है रशिया पर, कि जी India को सारी जो वेपन्स की नीड है वो रशिया से ही पूरी होती है। तो उन्होंने यहाँ पर यह भी कहा जो मिलिट्री इक्विपमेंट हमको रशिया ने दिया है ना, ऐसा नहीं है कि ये मिलिट्री इक्विपमेंट हमने आपसे नहीं मांगा था। यहाँ पर आप देख पाओगे India's dependence on Russian defence equipment and strong defence ties with Moscow is not because India did not approach US to get those from United States. हमने कोशिश करी थी हिस्टोरिकली कि आपसे हम वो हाईटेक वेपन्स परचेज कर पाएँ, मगर आपने हमेशा pakistan को प्रेफरेंस दी है, pakistan को स्ट्रॉन्ग किया अगेंस्ट India, और इवेंचुअली हम आज के समय देख रहे हैं कि आप लोग ही उसका भुगतान कर रहे हो। अगर आज के समय India इतना ज़्यादा डिपेंडेंट ना होता रशिया पर तो परहैप्स और जगह हम आपका और सपोर्ट कर पाते। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा क्लियर फ्रैंक यहाँ पे बातचीत करी है Jaishankar साहब ने, क्लियर मैसेज सेंड किया यूएसए को कि आपकी जो ग्रैंड फॉरेन पॉलिसी थिंकिंग है रिगार्डिंग साउथ एशिया, इसमें चेंजेस की आवश्यकता है, जो ग्राउंड लेवल पर हो रहा है उसको ऑब्जर्व करो और उसके हिसाब से अपनी नीतियां बनाओ। और फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि रिसेंटली India ने रिलीज करी है एडवाइजरी हेट क्राइम को लेकर ऑन इंडियन नेशनल्स, किस कंट्री के लिए? तो ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी कनाडा।
कनाडा में आपको पता होगा खालिस्तान का इशू है, उसके अलावा pakistan भी काफ़ी ज़्यादा एंटी India एक्टिविटीज़ बढ़ा रहा है वहाँ पर। तो India की सरकार ने नागरिकों को ये कहा है कि कनाडा में रिमेन विजिलेंट, क्योंकि हेट क्राइम्स यहाँ पर बढ़ सकते हैं इन द नियर फ्यूचर। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy की massive month and sale start हो चुकी है। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेंगे ये लिंक, यहाँ पे लिखा हुआ है आपको फ्लैट 20% डिस्काउंट मिलेगा। यूजुअली ये डिस्काउंट होता है 10% का, मगर आने वाले कुछ दिनों तक 30 तारीख तक ये डिस्काउंट रहेगा 20% का। तो फॉर एग्जांपल आप प्रिपेयर करना चाहते हैं यूपीएससी के लिए, क्लिक करिए यूपीएससी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाओगे यूपीएससी कोर्स। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये कभी भी पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 और प्राइसेस अपने आप यहाँ पर गिरने स्टार्ट हो जाएंगे। जो 36 महीने का कोर्स है ये आपको डिस्काउंट के बाद आपको पड़ेगा करीब 2400 रुपीज़ पर मंथ का, विच इज़ वेरी अफोर्डेबल। आप अगर बाकी जगह देखो यूपीएससी के कोर्सेज तो आपको दो ढाई लाख के आसपास मिलेंगे, but with these online courses आप घर बैठ के ऑफिस में कहीं भी तैयारी कर सकते हैं फॉर यूपीएससी एग्जाम। सो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.